एक बार ऐसा मानते हैं कि तानसेन को बहुत ज़्यादा घमंड हो गया था अपने संगीत पे। तो उसने एक फरमान जारी करवाया अकबर से कि कोई भी व्यक्ति आगरे की सीमा के अंदर, आगरा उनका उस समय कैपिटल था, गाना नहीं गाएगा तानसेन के अलावा। तानसेन के अलावा कोई व्यक्ति आगरा के अंदर गाना नहीं गाएगा। तो एक बार क्या हुआ, इनके जो पिताजी थे बैजनाथ मिश्र यानी बैजू बावरा के पिताजी, वो भी बाबा टाइप के थे, तो ये उनके साथ ही चलते थे। तो ये लोग गाते गाते आगरा में पहुंच गए बढ़िया। और आगरा में जैसे ये पहुंचे और अंदर गाना गा रहे थे तो इन्हें किसने पकड़ लिया? सिपाहियों ने पकड़ लिया और ले जाके दरबार में हाजिर कर दिया। तानसेन ने इनको मृत्युदंड दिलवा दिया। तब बैजू बावरा की उम्र थी दस साल। कितनी थी? तो बैजू बावरा के पिताजी को मृत्युदंड दे दिया। तब बैजू बावरा भटकते हुए पिताजी चले गए, कहाँ जाए, अकेले थे और कोई था भी नहीं, माताजी वगैरह। एक कहानी है, देखो कंफर्म तो मुझे भी नहीं मालूम, मैंने इसको चार पांच बार पढ़ा है, मृगनयनी में भी कहीं ना कहीं उल्लेख है। तब मिले उनको कौन? हरिदास, जिन्होंने किसको संगीत सिखाया था? तानसेन। बारह साल हरिदास से उन्होंने संगीत की शिक्षा ली। किसने? बैजू बावरा। और लास्ट में जब पूरी हो गई संगीत की शिक्षा तो फिर हरिदास ने इनसे मांगी गुरु दक्षिणा। और गुरु दक्षिणा में ये मांगा था कि तुम अपने, क्योंकि उनको पता था कि बैजू बावरा किसमें जल रहे हैं, बदले की आग में, कि पिताजी की मृत्यु का बदला तो लेना है। तानसेन ने पिताजी को मृत्युदंड दिलवाया तो बदला तो लेना है। तो उन्होंने ये मांगा था गुरु दक्षिणा में कि तुम संगीत का उपयोग किसी को हानि पहुंचाने के लिए नहीं करो। तो बारह साल तक बिल्कुल संगीत में एकदम गंधर्व बना दिया। गंधर्व सबसे अच्छा संगीत गाते हैं। और उसके बाद बैजू बावरा पहुंचे कहाँ? आगरा। और आगरा में गाना शुरू किया। रूल तो तब भी था, उठा के इनको पकड़ के ले गए दरबार में। दरबार में हो गई कहानी शुरू। तो उन्होंने कहा क्या? बोले मृत्युदंड मिलेगा। बोले पहले मुझे आप उसका तो मौका दो कंपटीशन का, अगर तानसेन जीत जाए तो मृत्युदंड। अब अकबर ने बोला अच्छा, बोले हाँ, और अगर मैं जीत गया तो? तो बोले फिर तुम्हें, तुम बताना क्या करना है तानसेन का, तुम भी मृत्युदंड दे देना। भैया हुआ शानदार तरीके का कंपटीशन। कंपटीशन इतना जबरदस्त हुआ कि बैजू बावरा जब बजा रहे थे, सितार बजा रहे थे और गा रहे थे, तो जंगलों से दो हिरण निकल के उनके पास आ गए। और बैजू बावरा ने जो माला पहनी थी वो माला निकाल के हिरण के गले में डाल और हिरण भाग गए। तब बैजू बावरा तानसेन ने बोला अब तुम इन हिरणों, इन हिरणों से माला निकाल के बताओ, बुलाओ इनको वापस, जैसे मैंने बुलाया और निकालो। तानसेन ने खूब बजाया, नहीं आए। तब तानसेन ने बोला हिरण तो ऐसे घूमते घूमते आ गए होंगे, दोबारा बुला के बताओ। बैजू बावरा ने फिर बजाया, फिर हिरण आए, फिर माला निकाली और फिर बोला, बोला अब बताओ क्या किया जाए। अकबर भी टेंशन में आ गया। तब जाके ऐसा कहते हैं कि तानसेन ने चरण पकड़े बैजू बावरा के, साहब माफी दो, खैर चूंकि मार तो सकते नहीं थे वो मृत्युदंड के, गुरु को दे दिया वचन। तो उन्होंने बोला कि ये रूल हटाओ कि आगरा में कोई नहीं गाएगा। बोले तुम तो अपने आप में सम्राट हो सकते हो, लेकिन तुमसे बड़े भी लोग दुनिया में। तो ये इसलिए बैजू बावरा को बैजू बावरा कहते हैं संगीत के लिए। बावरा उनकी।